दोस्तों इस तस्वीर में आप साधारण से जिस व्यक्ति को देख रहे हैं, अगर मैं आपसे कहूं कि ये भारत के सबसे बड़े विद्वान है, सबसे बड़े जोते शास्त्री हैं, तो ये बात आपको माननी पड़ेगी, इसका कारण है कि 22 तारीक को प्रधान मंत्री कितनी देर पूजा करेंगे, कहां बैठेंगे, और राम मंदिर की प्राण परतिश्ठा का जो 84 सेकेंड का सुभमोरत है, वो पंडित गड़ेश्वर सास्त्री नहीं निकाला है, 84 सेकेंड आपने सही सुना, एक मिनट 24 सेकंड का शुभमोरत है, ये शुभमोरत पंडित जिसे कैसे मिल सकते हैं और अगर आपको इनके बारे में जानना है तो इस वीडियो में बने रहिए मैं आपको इनके बारे में और कुछ बताता हूं और राम मंदिर का जो कारिक्रम है कैसे कैसे होना है किन-किन समयों में होना है इस वीडियो में मैं वही बताने वाला हूं तो बच के 30 मिनट 32 सेकंड यानी 84 सेकंड का ये शुभमोहरत है इसी में प्राण प्रतिष्ठा जो भगवान राम की मंदिर के की जा रही है यही 84 सेकंड वो मुख्य समय होगा जिस समय प्रधान मंत्री मुख्य मंत्रों के साथ प्राण प्रतिष्ठा का कारिकरम करेंगे बाकी औ समय का सिकंड का वो मुख्य समय रहेगा आप इस बात को समझे अब मैं बता रहा हूं कि पंडित गड़ेश्वर सास्त्री इससे पहले 13 दिसंबर की तारिख को काशी कारिडोर का भी लोकारपड का शुभ मुहरत निकाला था और उसके बाद इस पर बिवाद भी हो गया था भ पंडित गड़ेश्वर सास्त्री ने भारत के सभी विद्वानों को अपनी बाते बता कर सभी को संतोष्ट कर दिया गया था तब इनकी और जादे प्रसिद्धी बढ़ गई तब भी ये सुर्ख्यों में आय थे अब इनके साथ मैं बता दो इनके भाई रहते हैं उनका ना समय इनको कंठस्त पता हैhini उनका भविश निर्धारण और उनका जोतिश शास्त्र से उनका अवलोकन कर लेते हैं चलिए ये तो लोग कहते है आगे मैं इनके बारे में बता रहा हूँ कि इन्होंने बताया है कि 22 तारीक का जो समय है वो रोगबाण, मृत्यूबाण, शानबाण, श्रूरबाण, अगरीबाण इसका कोई असर नहीं होगा 22 तारीक का वो इतना शुब समय है चलिए गड़ेशवर सास्त्री को रामानंद चार पुरुसकार से सम्मानित है रामानंद चार जो पुरुसकार होता है वो जोतिश शास्त्री के छेत्र में सबसे बड़ा पुरुसकार माना जाता है गड़ेशर सास्त्री मैंने सुरुवात में बताया कि दक्षड भारस से काशी आये थे इनके बारे में कहा जाता है इनके पूर्वज जब दक्षड भारस से आये थे तो काशी के पंडितों ने इनकी बड़ी परिक्षा ली थी और ये परिक्षा महीनों तक चली थी शास्त्रार्थ हुए थे तब इन्हें काशी में इस तरह के जोतिश करने की अनुमती प्राप्त हुई थी काशी के विद्वानू से कहा ये भी जाता है कि इनके पूर्वज रामिश्वरम से जल लेकर पैदा लायते और भगवान विश्वनात की जलाभिशे किया था ये सब गड़ेश्वर सास्त्री के पूर्वज के विशे में ये बाते कही जाती है गड़ेश्वर सास्त्री साउत के हैं लेकिन वर्तमान मे काशी में वो राम घाट इलाके में रहते हैं अगर आपको पंडित गड़ेश्वर सास्त्री से मिलना है मैंने शुरुआद में बताए कि मैं बताऊंगा इनसे मिलने का तरीका इनसे मिलना है तो आपको राम घाट जाकर पंडित गड़ेश्वर सास्त्री के बारे में पूछना होगा और कोई भी सादू संत या कोई भी वहां रहने वाला निवासी इनके बारे में बता सकता है यहां पर उनके तमाम शिर्षित तमाम क्योंकि यह वहां पर जोतिष विद्या का ज्यान भी देते हैं और तमाम लोग वहां पर आपसे इनसे जुड़े हुए मिल जाएंगे कहा जाता है कि गड़ेश्वर सास्त्री जो ग्रह नोचात्र और चोगडिया जानते हैं वो इस भारत में कोई नहीं जानता है इस भारत में इनसे बड़ा विद्वान कोई नहीं है गडेश्वर सास्त्री बड़े-बड़े मुहरत धर्मसंकट निकालने का हुनर है इनके जो बड़े से बड़ा मुहरत हो देश भर में कोई अब राम मंदर से बड़ा मामला मुझे नहीं लगता है इस दशक में दशक छोड़ दीजे इस शौवर्स में राम मंदर से बड़ा क आनों के अनुसार आपको लग जाना चाहिए यहां यह अपने बच्चों को आचारे बनाने और कर्मकांड करने के सिक्षा भी प्रदान करते हैं मैंने आपको अब तक बता दिया कि अगर आपसे इनसे मिलना है तो कैसे मिल सकते हैं और इनका जो पिछला समय रहा है वो कैसा रहा है कहां से आये हैं अब मैं आपको 22 जन्वरी के कारिक्रम के बारे में बता रहा हूं और इससे पहले जो गड़ेस्वर सास्त्री ने दिशाइड किया है कि कैसे कैसे होना होने तो बहुत कारिक्रम है लेकिन एक पन्ने पर जितना आया है मैं आपको बता दे रहा हूं क् 17 से 22 तारीक तक का मुख्य प्रोग्राम है जो सप्राण प्रतिष्ठा का कारीकरम किया जाएगा 17 जन्वरी से शुरू हो जाएगा 17 जरू को राम लला की अचल मुर्ती की भव शोभा यात्रा निकाल कर राम जन्भूमी परिसर में स्थापित की जाएगी वो तारीक रहेगी 17 अगर आप जाना चाते हैं उस भव शोभा यात्रा में तो 17 को आप जा सकते हैं इसके बाद 18 जन्वरी को पूजान अर्चन अनुष्ठान की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी 22 जन्वरी को प्राण प्रतिष्ठा की अनुष्ठान की पूरा हुती होगी मतलब जिस दिन प्रधान मंत्री पहुँ जाएगे 22 जन्वरी को मिरिग शिरा नचहत्र में 12 बच के 20 मिनट के बीच में प्रधान मंत्री मौझूदगी में राम लला की प्राण प्रतिष्ठा होगी और 12.30 बजे प्रधान मंत्री राम लला की पहली आरती उतारेंगे ये कारिकरन निर्धारित है और बताया ये जा रहा है कि 12 तारीक को कम से कम आयोध्या में 20 लाख लोगों के आसपास होनी की संभावना है अभी से आयोध्या जगमग हो चुकी है चौराहे चौराहे फूल से सच चुके हैं ऐसा लग रहा है कि दिवाली 22 तारीक को है पूरी आयोध्या को सजा दी गई है आज कल प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी आयोध्या आए हुए थे कल प्रधान मंत्री ने 6 ट्रेन, 6 वंदे भादर्त और 2 अमरित भारत ट्रेनों को हरी जंडी दिखाई है और 7-7 आयद्धा को लगभग 15,000 करोण से भी जादा का कई योजनाय दी है और तमाम एक एयरपोर्ट जो आयोध्या में बना है उस संबंधित तमाम विश्यों पे क मोदी का जो कारिक्राम है वो मैंने बता दिया और पंडित गणेश्वर सास्त्री के बारे में बता दिया ये वीडियो आपको कैसे लगी मुझे comment box में बताईएगा गणेश्वर सास्त्री के बारे में आप इससे पहले जानते थे या नहीं जानते थे ये भी बताईएगा और क्या आप आयोध्या जा रहे है तो भी comment box में बताईएगा ये वीडियो कैसी लगी अपना बेहत ख्याल रखियेगा बहुत बहुत शुकरिया एक बार और पूछ रहा हूँ ये वीडियो आपको कैसी लगी ये बात हमें comment box में बताईएगा मेरा नाम मित्र प्रकाश है वीडियो अगर आपने पूरी देखी है तो बहुत बहुत शुक्रिया अपना बेहत क्याल रखियेगा